हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चलेगी। बच्चों, बोर्ड एग्जाम 2024 को टारगेट में रखते हुए आपको निरंतर वीडियोज लेक्चर प्रोवाइड कर रहा हूं। आज यहां पर आप लोग देखने वाले बच्चों डाई एथिल ईथर बनाने की प्रयोगशाला विधि। इसे हम विलियमसन संश्लेषण के मेथड से भी प्राप्त करते हैं। सतत ईथरीकरण का विधि भी कहा जाता है, क्योंकि क्वेश्चन आ जाता है ना कभी-कभी कि डाई एथिल ईथर बनाने की सतत ईथरीकरण विधि को समझाइए या डाई एथिल ईथर बनाने की विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया को समझाइए। यह क्वेश्चन पूछ दिया जाए डाई एथिल ईथर बनाने की प्रयोगशाला विधि को समझाइए, तो यहां पर आपको आज सीख जाना है मात्र 5 से 10 मिनट के बीच में। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। वैसे भी हमको प्रयोगशाला में यदि बनाना है किसी भी पदार्थ को तो हमें एक गोल पेंदयुक्त तो फ्लास्क लेना होता है। अब हम किससे बनाएंगे? एथिल ईथर बनाते हैं बच्चों एथिल एल्कोहल से। किससे बनाते हैं? एथिल ईथर बनाएंगे एथिल एल्कोहल से। एल्कोहल से ईथर वैसे भी आप बना सकते हो। वैसे मैंने ईथर बने, बनाने की जो रासायनिक अभिक्रिया है वो एक ही लेक्चर में करा दिया है 2024 के लिए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। उसमें ये अभिक्रिया वहां पर भी कराया गया है, लेकिन ये प्रयोगशाला के माध्यम से किस प्रकार से आपको लिखना है, मेन ये उद्देश्य होता है ना बच्चों। एग्जाम में प्रश्न पूछ दिया गया और आपसे नहीं बना तो फिर दिक्कत है। इसलिए ऐसे प्रश्न को मैं ढूंढ करके लाता हूं कि छूटने ना पाए। हालांकि ये अभिक्रिया आपसे बन रहा है, यदि आपने वो लेक्चर देखा है तो ये अभिक्रिया आपसे बन रहा है, लेकिन लिखना कैसे है। तो जब भी हम प्रयोगशाला में डाई एथिल ईथर बनाते हैं तो किससे बनाते हैं बच्चों? एथिल एल्कोहल से। इसमें हम क्या करते हैं, 50 एम एल एथिल एल्कोहल लेते हैं। किसमें? गोल पेंदयुक्त फ्लास्क। यहां पर आप देख सकते हैं ये गोल पेंदयुक्त फ्लास्क है बच्चों। इसमें अपन क्या करते हैं, 50 एम एल एथिल एल्कोहल लेते हैं, ठीक है, पहली बात। फिर ये जो आपका फनल लगा रहता है ना, थिसिल फनल जिसे बोलते हैं बच्चों, इसके माध्यम से एच टू एस ओ फोर इसमें डालते हैं। अब एच टू एस ओ फोर डालते हैं तो ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए इसे छड़ी या मान लीजिए छड़ी के माध्यम से हिलाते हैं या किसी ठंडे पानी में इसको हल्का सा ठंडा कर लेते हैं, क्योंकि अचानक जैसे एथिल एल्कोहल में एच टू एस ओ फोर डालते हैं तुरंत ऊष्मा उत्पन्न होगी और अभिक्रिया सुचारू रूप से संपन्न नहीं होगी, क्योंकि ये जो अभिक्रिया लगभग 140 डिग्री, 140 डिग्री सेल्सियस तापमान पर अभिक्रिया संपन्न होता है, लेकिन नॉर्मल अभिक्रिया उत्पन्न होने लग जाएगा तो ये दिक्कत है। इसलिए हम इसमें 50 एम एल एथिल एल्कोहल लेकर के लगभग 25 M L H two S O four धीरे धीरे करके डालते हैं। ये जो थिसिल फनल है ना, इसके सहायता से धीरे धीरे हम ए, अ, क्या डालते हैं बच्चों, एच टू एस ओ फोर, ठीक है।
और इसे हम छड़ी के माध्यम से हिलाते रहते हैं ताकि अचानक गर्म ना हो पाए। इसमें थर्मामीटर लगा देते हैं। ये आपका ग्राही फ्लास्क होता है और ये आपका बच्चों संघनित्र। संघनित्र का मतलब क्या होता है? जिसके माध्यम से हम ठंडा कर सकते हैं। मान लीजिए द्रवित अवस्था में आया, यहाँ से पानी प्रवाहित किया गया H two O, यहाँ से पानी प्रवाहित किया गया या बर्फयुक्त पानी, तो ये क्या करता है? संघनित, ठंडा करता है, तो वो एकत्रित हो जाता है। फिर ग्राही में जो ग्राही पात्र होता है, ग्राही यहाँ पर जो फ्लास्क है इसमें ईथर एकत्रित हो जाता है। यहाँ भी लास्ट में आपका ठंडा द्रव भरा रहता है या बर्फयुक्त आपका जल रहता है, जिससे यदि गैसीय अवस्था में भी आए तो ठंडा होकर के द्रवित रूप में परिवर्तित हो जाए। ये आपका मेन प्रोसेस है। तो बच्चों हम एक आसवन फ्लास्क लेते हैं, गोल पेंदुतर फ्लास्क, जिसमें पच्चीस एम एल, ओ सॉरी, पचास एम एल एथिल एल्कोहल लेकर के लगभग पच्चीस M L H two S O four धीरे धीरे मिलाते हैं। अब H two S O four मिलाते ही इसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए इसे एक छड़ी के माध्यम से हिलाते रहते हैं, या इसे हम कह सकते हैं बच्चों एक फ्लास्क को हम पूरा ही हिलाते रहते हैं। जैसे फ्लास्क को ही आप हिला लो, जैसे हमने एथिल एल्कोहल लिया, फिर H two S O four लिया, उसको हल्का हिला दिया ताकि उसका ऊष्मा समाप्त हो जाए, या इसे पानी में रखकर ठंडा कर लिया। फिर इस पूरे फ्लास्क को देखिए, ये क्या है आपका बालू ऊष्मक है। बालू ऊष्मक का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि डायरेक्ट यदि आप इस कांच के फ्लास्क को गर्म करोगे तो कांच चिटक जाएगा, और वहीं पे जब बालू ऊष्मक में रखकर धीरे धीरे गर्म करते हैं तो अंदर का मटेरियल भी गर्म हो जाता है, कांच भी नहीं टूटता। इसलिए बालू ऊष्मक का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि जानना जरूरी है ना कि बालू ऊष्मक ही क्यों प्रयोग में लाए सर, हम डायरेक्ट तो भी फ्लास्क को गर्म कर सकते थे, ऐसा नहीं है। डायरेक्ट यदि आप कांच को गर्म करेंगे तो चिटक जाता है, यानी वो टूट जाता है, ठीक है, ऊष्मीय प्रसार के कारण, क्योंकि बाह्य माध्यम में ऊष्मीय प्रसार होता है, अंदर प्रसार नहीं होता, तुरंत वो टूट जाता है। लेकिन यहां पर बच्चों आप देखो, यहां पर बालू ऊष्मक रखा गया ताकि धीरे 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 टेम्परेचर ले, और इसको गर्म कितना किया जाता है, 140 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है। फिर जो हमारा एथिल एल्कोहल है H two S O four से क्रिया करके ईथर बनाता है, जो कि संघनित से होकर के यहाँ पर ग्राही फ्लास्क में एकत्र कर लिया जाता है। ये इसका मेन प्रोसेस है बच्चों, ठीक है। तो लगभग प्रयोगशाला में एथिल एल्कोहल के अधिक में H two S O four के साथ क्रिया कराते हैं, किसके साथ, H two S O four sulphuric अम्ल के साथ क्रिया कराई जाती है बच्चों 140 डिग्री सेल्सियस ताप पर, तो हमें डाई एथिल ईथर मिलता है। अब क्रिया संपन्न करा देते हैं, फिर कैसे लिखना वो तो आपको मैं बताऊंगा ही। सबसे पहले हमने लिया क्या बच्चों, सतत ईथरीकरण क्यों कहते हैं? क्योंकि लगातार ईथर बनते जाता है, ईथर बनते जाता है, इसलिए इसे सतत ईथरीकरण कहते हैं। लेकिन ये लास्ट में H two S O four पुनः उत्पन्न हो जाता है बच्चों, ठीक है। कारण विधि हम समझाएंगे, यहां पर देखिएगा।
सबसे पहले हमने लिया है एथिल एल्कोहल। एथिल एल्कोहल का सूत्र होता है C two H five O H, ठीक है। ये क्रिया किससे करता है बच्चों? H two S O four से। एच टू को हम एच एच लिख सकते हैं, एस ओ फोर है ऑलरेडी। अब ये पहले 110 डिग्री सेल्सियस ताप पर अभिक्रिया होता है और यहां से देखिएगा ये जो ओ एच है बच्चों और ये एच है, ठीक है, ये ओ एच और एच आपस में क्रिया करके एच टू ओ बना देता है। तो बचेगा क्या? C two H five H S O four और आपका एच टू ओ बाहर निकल गया, ठीक है, एच टू ओ बाहर निकल गया। इसका नाम है ethyl hydrogen sulphate, ethyl hydrogen sulphate. अब अगले स्टेप में क्या होता है कि एथिल हाइड्रोजन जो सल्फेट मिला C two H five H S O four, ये जो मिला, फिर से आपके ये जो एल्कोहल होता है ना बच्चों, जैसे सी टू एच फाइव है ना, ओ एच है, इससे क्रिया करता है। तो ये जो एच एस ओ फोर है वो इस एच के साथ क्रिया करके ये लगभग 140 डिग्री सेल्सियस तापमान पर अभिक्रिया होती है। तो बचता है सी टू एच फाइव और यहाँ पर एच एस ओ फोर अलग होगा तो बचेगा O C two H five और बच्चों ये फिर से आपका H two S O four मिल जाता है। मतलब जितना अभिक्रिया में भाग लिया था उतना H two S O four फिर से मिल जाता है। और फिर हम एथिल एल्कोहल डालेंगे, फिर यही H two S O four उसके साथ क्रिया करेगा और यह निरंतर क्रिया चलती रहती है, इसलिए बोलते हैं सतत ईथरीकरण, यानी लगातार अभिक्रिया संपन्न होती है। यानी एक बार अभिक्रिया संपन्न हुआ, H two S O four फिर से मिल गया, फिर से ये भाग लेता है C two H five O H के साथ, तो फिर बनाएगा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट, फिर से एल्कोहल से क्रिया करके डाई एथिल ईथर बनाता है और निरंतर अभिक्रिया चलता रहता है बच्चों, इसलिए इसे कहा जाता है सतत ईथरीकरण। कभी-कभी क्या होता है कि H two S O four ही विघटित हो जाता है, एस ओ फोर में विघटन हो जाता है, तो कुछ देर बाद ये अभिक्रिया रुक जाएगी, ऐसा नहीं है, लेकिन सतत ईथरीकरण का ये है कि अधिक मात्रा में यहां से हम ईथर बना सकते हैं। ओके, तो फिर से आप देखो बच्चों, हम ईथर बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? एक गोल पेंदुक्त फ्लास्क। ये हमारे पास गोल पेंदुक्त फ्लास्क था, इसमें लगभग 50 एम एल एथिल एल्कोहल डालकर 25 M L H two S O four मिलाते हैं, चाहे हम थिसिल फनल की सहायता से मिलाए धीरे धीरे करके। इसको हिलाकर या ठंडा कर लेते हैं पहले, फिर इसमें थर्मामीटर लगाते हैं। थर्मामीटर देखिए, थर्मामीटर लगा दिए और इसको सघनित्र के साथ जोड़ दिए, साथ में ग्राही पात्र लगा दिए और इसको हम फिर से बालू उष्मक में गर्म करते हैं। जब बालू उष्मक में गर्म करते हैं बच्चों तो ईथर बनता है।
और इस अभिक्रिया में H two S O four पुनः उत्पन्न हो जाता है, H two S O four पुनः उत्पन्न हो जाता है और फिर से यह प्रक्रिया आगे चलती रहती है, इसलिए इसे हम सतत ईथरीकरण के नाम से जानते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के लिए समय दूंगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। बच्चों, आप लोगों को मैं हमेशा प्रॉपर रूप से प्रोवाइड कराने के लिए कोशिश करता हूं कि एग्जाम में आप लिखो, आपके नंबर कटने के बिल्कुल चांस ना रहे। और इसका यदि हैंड रिटन नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर मैं आपको हमेशा देता हूं, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कंटेक्ट करके नोट्स भी ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके बच्चों, फिलहाल ये डायग्राम हो गया। प्रयोगशाला में 140 डिग्री सेल्सियस ताप पर इसे बनाया जाता है। ये पूरा विधि है बच्चों कि एक आसवन फ्लास्क लेते हैं जो कि गोल पेंदित फ्लास्क होता है, जिसमें 50 एम एल एथिल एल्कोहल लेकर उसमें 25 M L H two S O four मिलाते हैं। H two S O four मिलाते ही ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए फ्लास्क को हिलाकर या पानी में रखकर ठंडा कर लेते हैं। फ्लास्क में थर्मामीटर और थिसिल फनल लगा करके इसमें संघनित्र और ग्राही पात्र जोड़ देते हैं। संघनित्र मतलब जिसमें पानी भरा रहता है, ठंडा करता है। ग्राही पात्र मतलब जिसमें ईथर एकत्रित करते हैं। फिर इसे फ्लास्क को गोल पेंदुक्त जो फ्लास्क है बच्चों, ये गोल पेंदुक्त फ्लास्क है ये वाला, इसको वालु उष्मक में रख करके बच्चों गर्म करते हैं 140 डिग्री सेल्सियस ताप तक, जिससे फ्लास्क में द्रव उबलने लगता है, फलस्वरूप ईथर प्राप्त होता है, जिसे हम ग्राही पात्र में एकत्रित कर लेते हैं। बाकी अभिक्रिया पहले ही करा दी है तो बाद में कराने की जरूरत नहीं है। तो फिलहाल बच्चों आपको क्लियर हो गया होगा प्रयोगशाला में ईथर कैसे बनाया जाता है। ये अभिक्रिया है, ये एक पद है बच्चों, ये निरंतर अभिक्रिया होने वाला होता है, क्योंकि इस अभिक्रिया में जो अभिक्रिया होता है इसके प्रत्येक पद में H two S O four पुनः मिल जाता है और फिर से वो एल्कोहल के साथ क्रिया करके ईथर बनाता है, इसलिए इसे सतत ईथरीकरण की विधि भी कहते हैं। लास्ट में ये विधि जो है बच्चों, इसके बाद में आपको लिखना तो लिख सकते हैं कि इसमें प्रथम अभिक्रिया के फलस्वरूप हर अभिक्रिया के बाद आपका H two S O four उत्पन्न हो जाता है, जो पुनः एथिल एल्कोहल से क्रिया करके ईथर में बदल जाता है और यह क्रिया निरंतर आगे चलती रहती है, इसलिए इसे सतत ईथरीकरण के नाम से जाना जाता है। उम्मीद करता हूं बच्चों चीज़ें समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाहता हूं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड जरूर कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।